Hello guys, welcome to Kiwi Kitchen King. आज हम गोभी के रोल्स बनाएँगे। देखिए बहुत ही क्रंची और बहुत ही अच्छी है। इसे आप ज़रूर ट्राई करिएगा और इसके लिए वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। आइए हम स्टार्ट करते हैं अपनी गोभी की रेसिपी बनाना। इसके लिए इंग्रेडिएंट्स देख लेते हैं। हमने यहाँ 250 ग्राम गोभी ली है, इसको हमने तोड़ लिया है और वॉश कर लिया है। अब हम इसे ग्रेट कर लेंगे। आधी कटोरी बेसन, आधी कटोरी सूजी। अब हम बाउल में गोभी को ग्रेट कर लिया, इसे डाल लेंगे। दो बॉयल आलू, इसे भी हमने ग्रेट कर लिया है, डाल लेंगे। बेसन और सूजी। वन टीस्पून सफ़ेद तिली, हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर, वन टीस्पून नमक या फिर टेस्ट के अकॉर्डिंग, वन टीस्पून धनिया पाउडर, हाफ टी स्पून जीरा। सूखी लाल मिर्च को हमने कट कर लिया है और थोड़ा सा अदरक ये हम डाल लेंगे इसमें। अब इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसको हम अच्छे से मिक्स करके डो बना लेंगे। बिना वाटर के यूज़ करके हम इसका डो बनाएँगे। अगर डो नहीं बन पाए तभी हम थोड़ा सा वाटर यूज़ कर लेंगे। इसमें वन टेबल स्पून ऑयल डाल देंगे। अब इसका डो बना लेंगे। ये डो रेडी हो गया है। हमने वाटर का बिल्कुल यूज़ नहीं करा है। अब हम इसकी छोटी छोटी टिक्की का शेप दे देंगे या फिर और कोई शेप हम दे सकते हैं। इस तरह से हम पहले छोटी छोटी बॉल्स ले लेंगे। इस तरह हम छोटी छोटी बॉल्स लेकर ऐसे रोल कर देंगे। इस तरह से। अब हम फिर से इसी तरह छोटी छोटी बॉल्स ले लेंगे और इस तरह रोल में शेप दे देंगे। ये देखिए, अब हम इसी तरह बना लेंगे। अब हम पैन में ऑयल डालकर मीडियम टू हाई फ्लेम में हीट होने रख देंगे। ये हमने रोल्स बना के रख लिए हैं। आप ऐसे रोल्स में भी शेप दे सकते हैं या फिर टिक्की में भी शेप दे सकते हैं। अब हम इसे फ्राई कर लेंगे। ऑयल हीट हो गया है, अब इसमें रोल्स डालेंगे मीडियम फ्लेम पर। इसे कुक होने देंगे। अब इसे टर्न कर लेंगे। ये देखिए हल्के हल्के कुक हो गए हैं। दूसरी साइड से भी इसी तरह कुक होने देंगे।
रोल्स हमारे कुक हो गए अच्छी तरह से, अब इसे हम निकाल लेंगे। ये देखिए कितना अच्छा कलर आया है। अब हम फिर से इसी तरह डालेंगे मीडियम फ्लेम पर ही। अब इसे कुक होने देंगे। हमने इसमें बेसन और सूजी ऐड किया है। आप सूजी की जगह ब्रेड क्रम्ब या फिर पोहा भी यूज़ कर सकते हैं, या फिर आप सूजी ना डालें, बेसन से भी आप सिर्फ बना सकते हैं। इसी तरह हम दोनों साइड अच्छे से टर्न करके कुक कर लेंगे। ये हो गए हैं, अब इसे हम निकाल लेंगे। बाकी सारा इसी तरह हम कुक कर लेंगे। ये हमारे रोल्स रेडी हो गए हैं। इसे आप ट्राई करिएगा। देखिए बहुत ही क्रंची और कितनी अच्छी फीलिंग आई है। इसे आप ट्राई करिएगा और हमें कमेंट करके बताइएगा। Thank you.